एक जंगल में एक बकरी रहती थी। वह जंगल में ही अपना घर भी बना चुकी थी। उसके तीन बच्चे भी रहते थे। बकरी रोज जंगल जाती और हरे हरे घास खाकर वापस आ जाया करती थी। कुछ दिनों के बाद वह जंगल जाना बंद कर देती है और वह वहीं अपने घर के आसपास ही चारा चरने लगती है और खुशी खुशी अपने बच्चों के साथ रहती थी। कुछ दिनों के बाद आसपास के हरे हरे घास खत्म हो जाने के बाद वह सोचती है कि मैं कब तक वह घर पर ही रहने की तलाश तो कहीं ना कहीं करना ही पड़ेगा। तब बहुत विचार करने के बाद वह तय करती है कि फिर से जंगल की ओर खाने की तलाश में वह जाएगी। इतने में उसे अपने बच्चों की चिंता सताने लगती है, क्योंकि वहाँ एक जंगली भेड़िया रहता था। वह हर समय उसके बच्चों के ऊपर नज़र जमाए बैठा हुआ था। उससे अपने बच्चों को बचाने के लिए एक तरकीब सोची और बच्चों से कहती है कि, बच्चों, जब मैं वापस आऊँ तो मैं तीन बार दरवाज़ा खटखटाऊंगी, तभी तुम दरवाज़ा खोलना। कोई और अगर दरवाज़ा खटखटाएगा तो मत खोलना। बच्चे उसकी बात मान लेते हैं। अब बकरी निश्चिंत होकर जंगल जाती और वापस आकर तीन बार दरवाज़ा खटखटाती। बच्चे आवाज़ सुन दरवाज़ा खोलते। बहुत दिनों तक यह सिलसिला चलता रहा। यह सब भेड़िया चुपके से देखता था। वह जान चुका था कि दरवाज़ा कैसे खुलवाना है। एक दिन जब बकरी जंगल की ओर चली जाती है तो भेड़िया मौका पाकर बकरी के घर आकर तीन बार दरवाज़ा खटखटाता है। बच्चे खुश हो जाते हैं कि उनकी माँ आ गई, लेकिन वह सोचते हैं कि माँ इतनी जल्दी कैसे आ गई। फिर वह माँ के बताए हुए तरीके को याद कर माँ आई है यह सोच वह दरवाज़ा खोलते हैं, लेकिन सामने अपनी माँ को ना पाकर भेड़िए को देख वह डर जाते हैं। वह भेड़िया उन तीनों बच्चों को खा जाता है।
कुछ समय के बाद बकरी आती है और दरवाज़ा खुला देख परेशान हो जाती है। वह अपने बच्चों को आवाज़ लगाती है, लेकिन वह नहीं आते हैं। वह भेड़िए के पंजों के निशान देख समझ जाती है कि भेड़िया उसके बच्चों को खा गया है। वह अपने बच्चों को वापस लाने के लिए दृढ़ संकल्प करती है और मोची के पास जाकर अपने सींगों को नुकीला करवाती है ताकि वह भेड़िए से मुकाबला कर सके। फिर जंगल में इधर-उधर घूम-घूम कर भेड़िए को ढूंढती है और जब वह भेड़िया मिल जाता है तब उनसे अपने बच्चों को वापस मांगती है। तब भेड़िया मना कर देता है और उसके ऊपर हंसकर कहता है कि मैं तुम्हारे बच्चों की तरह तुम्हें भी खा जाऊंगा। तभी बकरी उसके पेट पर अपने नुकीले सींग से हमला कर देती है और अपने बच्चों को वापस पा जाती है और उन्हें घर ले जाती है। तभी कहा जाता है कि किसी भी व्यक्ति को सामने वाले की कमजोरी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। कमज़ोर व्यक्ति भी कभी-कभी भारी पड़ सकता है।